जम्मू कश्मीर में कटरा के निकट माता वैष्णो देवी भवन परिसर में आज तड़के मची भगदड़ में 12 लोग मारे गए और 13 लोग घायल हो गए। जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह के अनुसार भगदड़ तड़के लगभग दो बजकर पैंतालीस मिनट पर हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हादसे पर दुख जताया है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया कि भारी भीड़ के बीच किसी बात को लेकर कहासुनी के बाद भगदड़ मच गई। उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से राहत राशि की घोषणा की गई है।
में भगदड़ मचने से दर्जन भर लोगों की मौत हो गई है। पुलिस नियंत्रण कक्ष के अनुसार हादसे में कई लोग घायल हो गए हैं। पुलिस सहित सुरक्षा बल मौके पर मौजूद हैं और बचाव कार्य जारी है। बता दें कि नए साल के मौके पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु दर्शन के लिए पहुँचे थे। इसी दौरान भगदड़ मच गई। वहीं केंद्र सरकार ने मृतकों के परिजनों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दो दो लाख रुपए की आर्थिक मदद देने की घोषणा की है।
चिकित्सा अधिकारी कटरा डॉक्टर गोपाल दत्त ने बताया कि घायलों को उपचार के लिए श्रीमती वैष्णो देवी नारायण अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
पीड़ भवन के एरिया में रात को हुआ तो उसमें टोटल कोई 12 कैजुअल्टीज़ हुई हैं। तो उसमें से तीन डेड बॉडीज़ अभी अभी हमारे पास पहुँची हैं, नौ पहले की आ गई थी, तीन अभी अभी पहुँची हैं। तो बाकी जो इंजर्ड लोग थे वो श्राइन बोर्ड द्वारा रेस्क्यू ऑपरेशन करके उनको नारायणा हॉस्पिटल में कुछ को शिफ्ट कर दिया गया है और कुछ अभी शिफ्ट कर रहे हैं।
श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने हेल्पलाइन नंबर्स 01991 234804 और 01991 234053 जारी किए हैं।